देखिए, उरांव जनजाति के प्रमुख देवता को क्या बोला जाता है, ये सब पीटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उरांव जनजाति के प्रमुख देवता क्या कहलाते हैं? धर्मेश, याद रखिएगा। मेन डिटी क्या कहलाया? धर्मेश। और धर्मेश की तुलना, धर्मेश की तुलना सूर्य से की जाती है। किससे की जाती है? सूर्य देवता से, यानी कि सूर्य से की जाती है। Dharmesh is compared to Surya. ठीक है। अब देखिए देवताओं को क्या का, कहा जाता है। देवताओं का नाम और उसके तथ्य, नेम ऑफ the deity और उसके फैक्ट्स क्या हैं, ठीक है, इससे संबंधित ये बातें हैं, देखते जाइए। देवताओं के नाम और उनके तथ्य, जैसे कि पहाड़ देवता मरांग बुरु बोलते हैं ना, तो ये मरांग बुरु क्या है? ये पहाड़ देवता, मरांग बुरु पहाड़ देवता, याद रखिएगा। मरांग बुरु बोला जाता है पहाड़ देवता को, देख रहे हैं ना, मरांग बुरु माउंटेन गॉड। अब आता है ठाकुर देव। ठाकुर देव देख रहे हैं, ठाकुर देव ये क्या, किस चीज के देवता होते हैं ठाकुर देव? ये ग्राम देवता होते हैं, गांव के देवता होते हैं, ग्राम देवता, गांव के देवता। ठाकुर देव विलेज गॉड, गांव के देवता होते हैं। अब आते हैं डिहवार। डिहवार ये क्या चीज के देवता होते हैं? सीमांत देवता। सीमांत देवता को बोला जाता है डिहवार। डिहवार मार्जिनल डिटी, गांव का अपना एक सीमा होता है, उस सीमांकन परिसीमांकन किया जाता है सब गांव का, ये गांव इस सीमा तक आता है, तो उस गांव का संपूर्ण सीमा के देवता क्या कहलाते हैं? डिहवार। ठीक है। अब देखिए पूर्व जातमा, यानी कि जो उरांव जनजातियों के कुल देवता को क्या बोला जाता है? पूर्वजात्मा।
Ancestor the family deity, ancestor the family deity, पूर्वजात्मा, कुल देवता। कुल देवता को क्या बोला जाता है? पूर्वजात्मा। क्योंकि हर जनजातियों में अपना एक कुलदेव माना जाता है। आप देखिएगा हर जान जनजातियों की अपनी एक कुलदेवी है या कुल देवता है। तो आपका उरांव में क्या कहलाता है? पूर्वजात्मा, कुल देवता। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देखिए फसल की रोपनी के समय, कब कोई भी फसल अगर ये करना है, रोपना है उसे, तो फसल की रोपनी के समय भेलवा पूजा की जाती है। देखिएगा अगर धान या गेहूं या कोई भी फसल हो, उस फसल को रोपने के समय, रोपनी रोपने के समय किसकी पूजा की जाती है? भेलवा पूजा की जाती है। किस ट्राइब में? Oraon tribe में। ठीक है, Bhelwa puja is performed at the time of planting of crops. ठीक है, यानी कि फसल की रोपनी के समय भेलवा पूजा की जाती है। ठीक है, अब देखिए उरांव जनजाति गांव के कल्याण हेतु, उरांव जनजाति गांव के कल्याण हेतु वर्ष में एक बार गोरेया पूजा करते हैं। oraon tribe में गांव के कल्याण के लिए वर्ष में एक बार किसकी पूजा की जाती है? तो यह कहलाता है गोरेया पूजा। गोरेया पूजा याद रखिएगा, किस ट्राइब में? oraon tribe में। ठीक है, Goreya puja is perform once in a year for the welfare of Oraon tribe village. ठीक है, तो उरांव जनजाति गांव के कल्याण के लिए, गांव में किसी तरह का कोई दोष ना आए, है ना, किसी तरह की बीमारी ना आए और पूरा गांव सकुशल और एकदम स्वस्थ रहे, तो इसके लिए उरांव जनजाति गांव में एक बार किसकी पूजा करते हैं? गोरेया की पूजा करते हैं। चलिए देखिए जनजातियों की एक रूपरेखा, oraon tribe की एक रूपरेखा, आप इसे तस्वीर से निहार पाते हैं। देखिए अब देखिए oraon tribe में, उरांव जनजाति में धार्मिक प्रधान को क्या बोला जाता है? उरांव जनजातियों में धार्मिक प्रधान को पाहन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? पाहन।
रिलीजियस हेडगियर। चलिए, धार्मिक प्रधान पाहन। चलिए, अब धार्मिक प्रधान का सहयोगी क्या कहलाता है? धार्मिक प्रधान का सहयोगी कहलाता है पुजार। याद रखिएगा, इस धार्मिक प्रधान यानी कि पाहन का सहयोगी क्या कहलाया? पुजार। Assistant to the religious head क्या कहलाया? द प्रिस्ट, पुजार। चलिए, उरांव जनजाति के पूर्वजों की आत्मा के निवास स्थान। उरांव जनजातियों की अपने पूर्वज होते हैं, है ना, हम भी अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं, तो उसी तरह oraon tribe भी अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। तो याद रखिएगा, उरांव जनजाति के पूर्वजों की आत्मा के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? कहा जाता है शासन। याद रखिएगा, ये पीटी के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। उरांव जनजाति के पूर्वजों की आत्मा के निवास स्थान को शासन कहा जाता है। The abode of the souls of the ancestors of the Oraon tribe is called शासन। ठीक है, ये हो गया शासन। ठीक, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देखते हैं हम लोग उरांव जनजाति की हरबोड़ा संस्कार। क्या है हरबोड़ा संस्कार? तो देखिएगा इसके अंतर्गत क्या मुख्य बातें हैं। उरांव जनजाति में गोत्र के मरे सभी लोगों के हड्डियों को नदी में निक्षेपित करने हेतु यह संस्कार किया जाता है। कौन सा? हरबोड़ा संस्कार। उरांव जनजाति में या उरांव जनजाति में जो अपने गोत्र के लोग हैं, जो स्वर्गवासी हो चुके हैं, जो मरे सभी लोगों को हड्डियां एकत्र की जाती है, अपने पास रखते हैं और नदी में उनको प्रवाहित कर दिया जाता है। जैसे हम लोग भी आप देखते हैं दाह संस्कार में कैसे हड्डियों को बनारस ले जाया जाता है और नदियों में प्रवाहित कर दिया जाता है गंगा में। तो उसी तरह oraon tribe, उरांव जनजाति में गोत्र के मरे सभी लोगों की हड्डियों को नदियों में निक्षेपित करने हेतु, प्रवाहित करने हेतु यह संस्कार किया जाता है। किस जनजाति में? उरांव जनजाति में हरबोड़ा संस्कार। हरबोड़ा संस्कार, in the Oraon tribe this ritual is perform to Deposit the bones of all the dead people of the gotra in the river. चलिए अब आता है कोहा बेंजा। कोहा बेंजा ये हुआ हरबोड़ा, अब आया कोहा बेंजा। हरबोड़ा संस्कार के बाद, हरबोड़ा संस्कार के बाद मरे लोगों की आत्मा उनके पूर्वजों की आत्मा से मिल जाती है। तो ये जब संस्कार संपन्न किया जाता है कोहा बेंजा, तो हरबोड़ा जो संस्कार किया गया है उसके बाद ऐसा माना जाता है कि ये कोहा बेंजा संस्कार कर लेने से मरे लोगों की जो आत्मा है वो उनके पूर्वज की आत्मा से मिल जाती है। तो ये कब ऐसा होता है? कोहा बेंजा संस्कार करने से। हरबोड़ा संस्कार के बाद मरे लोगों की आत्मा उनके पूर्वजों की आत्मा से मिल जाती है। ठीक है। कोहा बेंजा, आफ्टर the Harboda sanskar the souls of the dead get united with the souls of their forefathers. ठीक है, याद रखिएगा, हरबोड़ा संस्कार, कोहा बेंजा। हरबोड़ा अपने सभी गोत्र के मरे लोगों की हड्डियों को नदियों में प्रवाहित करने हेतु, निक्षेपित करने हेतु यह संस्कार किया जाता है। और कोहा बेंजा हरबोड़ा संस्कार के बाद मरे लोगों की आत्मा अपने पूर्वजों की आत्मा से मिल जाए, उसके लिए कोहा बेंजा संस्कार किया जाता है। चलिए अब देखिए, अब आया माटी। माटी किसको बोलते हैं oraon tribe में? जो जादू टोना करने वाले, जादू टोना करने वाले व्यक्ति को माटी कहा जाता है। याद रखिएगा, ये किस ट्राइब में? Oraon tribe में। माटी, the person who does witchcraft is called माटी। अब आया धुमकुरिया, जो आप बताए थे युवा गृह को कहा जाता है धुमकुरिया, यूथ हाउस इज कॉल्ड। अब आता है पूना जोखर। ये पूना जोखर किसे कहते हैं? पूना जोखर, याद रखिएगा, पूना जोखर जो धुमकुरिया में प्रवेश करने वाले नए सदस्य को कहा जाता है। यूथ होम में जो नए सदस्य आते हैं उन्हीं को आपका पूना जोखर कहा जाता है। पूना जोखर धुमकुरिया में प्रवेश करने वाले नए सदस्य को कहा जाता है।
पूना जोखर, the new member who enters Dhumkuria is called. ठीक है, पूना जोखर धुमकुरिया में प्रवेश करने वाले नए सदस्य को कहा जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए oraon tribe की एक भंगिमा, उनकी रूपरेखा, उनका पहनावा। अब आया जोंख एड़पा। जोंख एड़पा यानी कि युवकों का प्रबंध होता है यहां जोंख एड़पा में, है ना। जोंख एड़पा, यूथ्स आर मैनेज्ड, मतलब, मतलब हुआ कि इसमें युवकों का, पोल एड़पा जोंख एड़पा, तो इसमें क्या होता है, इसमें युवकों का रहने का प्रबंध किया जाता है धुमकुरिया के अंतर्गत। जोंख एड़पा, युवकों का प्रबंध। अब आया पेल एड़पा, युवतियों का प्रबंध होता है, जो धुमकुरिया कहलाता है ना, युवागिरी, उसी के अंतर्गत पुरुष वर्ग को रहने के लिए जो प्रबंध किया जाता है उस यूथ होम में, उसको जोंक एड़पा कहते हैं। और युवतियों को रहने का जो प्रबंध किया जाता है धुमकुड़िया में, यूथ होम में, उसको पेल एड़पा कहते हैं। तो पेल एड़पा युवतियों का और जोंक एड़पा युवकों का, है ना। ये दोनों का प्रबंध कहाँ होता है? धुमकुड़िया में। चलिए, पेल एड़पा, गर्ल्स आर अरेंज्ड इन धुमकुरिया, याद रखिएगा। अब देखिए जोंक एड़पा को, ये जोंक एड़पा को धांगर कुड़िया भी कहा जाता है, है ना। जोंक एड़पा को धांगर कुड़िया भी कहा जाता है oraon tribe में। जोंक एड़पा, धांगर कुड़िया इज ऑल्सो कॉल्ड। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए जोंक एड़पा धांगर कुड़िया को कहा जाता है। ठीक है, अब देखिए धुमकुरिया नामक संस्था में, धुमकुरिया नामक संस्था में, नामक धुमकुरिया नामक संस्था में युवतियों की, फीमेल पर्सन, युवतियों की देखभाल करने वाली महिला को कहा जाता है। देखिए अब आया जोंक एड़पा। जोंक एड़पा को धांगर कुड़िया भी कहा जाता है। जोंक एड़पा कॉल्ड धांगर कुड़िया, है ना। जोंक एड़पा को धांगर कुड़िया भी कहा जाता है। ठीक है, धांगर कुड़िया, जोंक एड़पा। अब देखिए धुमकुरिया नामक नामक, धुमकुरिया नामक संस्था में युवतियों की देखभाल करने वाली महिला को क्या कहा जाता है? बड़की धंगरीन। क्या कहा जाता है? बड़की धंगरीन, है ना। धुमकुरिया जो नामक संस्था में जो युवतियों की देखभाल करती है कोई महिला, तो उस महिला को क्या कहा जाता है? बड़की धंगरीन। The women who takes care of the girls in Dhumkuria नामक संस्था इज कॉल्ड बड़की धंगरीन। बड़की धंगरीन, बड़की धंगरीन। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो ये था उरांव जनजातियों के संदर्भ में इस ट्राइब के बारे, उरांव जनजाति से संबंधित जो मुख्य बातें थीं आप लोगों को पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरा तैयार किया गया है आप लोगों के लिए। उम्मीद करते हैं आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तब तक के लिए आप सबों का धन्यवाद।